हिंदू धर्म में पेड़ पौधों को विशेष महत्व दिया जाता है और इन्हें देवी देवताओं का वास माना जाता है। आक का पौधा, पीपल ट्री, हिंदू धर्म में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। आक के फूल को रोजाना भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करने से उन्हें खुशी मिलती है और वे व्यक्ति की मनोकामनाएं पूरी करते हैं। ये प्रथा भगवान शिव की भक्ति और विश्वास का प्रतीक है। यह एक प्रमुख उपाय है जो भगवान शिव की कृपा और आशीर्वाद को प्राप्त करने के लिए किया जाता है। सोमवार के दिन आक के 11 सफेद फूल शिवलिंग पर अर्पित करने का उपाय वास्तव में एक प्रचलित प्रथा है जो भगवान शिव की भक्ति और आराधना का हिस्सा है। यह विशेष रूप से बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों के लिए सुझाया जाता है। यदि किसी की कुंडली में बुध ग्रह अशुभ फल देने की संभावना होती है तो बुधवार के दिन ऐसे उपाय करने की सलाह दी जाती है। यहाँ आपने मेंशन किया है कि बुधवार के दिन पांच सफेद आक के फूल और मोदक गणेश भगवान को अर्पित करें। यह एक उपाय है जो बुध ग्रह के अशुभ प्रभाव को कम करने का अभिप्रेत करता है। मंगलवार के दिन हनुमान जी को 11 आक के फूल अर्पित करने का उपाय वैदिक ज्योतिष में एक प्रचलित प्रथा है। इस प्रयास से व्यक्ति का काम बनने लगता है और मानसिक तनाव कम होता है। हनुमान जी भक्ति, बल और सामर्थ्य के प्रतीक माने जाते हैं और इस प्रयास के माध्यम से उनकी कृपा मिलने की कामना की जाती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आप अपने घर में पॉजिटिव एनर्जी चाहते हैं और घर में सकारात्मकता चाहते हैं तो सफेद आक के पौधे को घर में अवश्य लगाना चाहिए। इससे नकारात्मक ऊर्जा तथा नेगेटिव इफेक्ट कभी घर में नहीं आएगा। सफेद आक की जड़ को रविपुष्य नक्षत्र में लाल कपड़े में लपेटकर घर में रखने का वास्तु उपाय शास्त्रों में व्यापक रूप से प्रचलित है। इस उपाय को अपनाने से सुख, शांति और समृद्धि की ऊर्जा घर में बनी रहती है और नकारात्मकता को दूर करने में मदद मिलती है।